हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? Om Kleem Krishnaya Namaha. सावन का महीना आने वाला है और आपको पता ही है सावन का महीना भगवान शिव का सबसे प्रिय महीना है और कहते हैं कि इस महीने की जाने वाली भक्ति में बहुत शक्ति होती है। ये माना जाता है कि सावन के महीने में जो भी भक्त सच्चे मन से भगवान शिव जी की पूजा करते हैं उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। भगवान शिव बहुत प्रसन्न होते हैं, जीवन भर सुख समृद्धि देते हैं। तो वैसे तो हमेशा करनी चाहिए, लेकिन सावन के महीने में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा ज़रूर करें। और शिव महापुराण में भी बहुत सारे उपाय बताए गए हैं जो सावन के महीने में करने से सारी लाइफ की प्रॉब्लम्स दूर हो जाती हैं, सारी दिक्कतें दूर हो जाती हैं, चाहे पैसे से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, चाहे आपका घर नहीं बन रहा हो या जॉब नहीं मिल रही है, कुछ भी है। अगर सावन के महीने में आप सच्चे मन से भगवान शिव की पूजा करोगे और ये उपाय करोगे जो मैं आज आपको बताऊंगी, तो लाइफ में कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। शिव महापुराण में कुछ उपाय बताए गए हैं जो बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली हैं, इन्हीं पे आज मैं आपके साथ चर्चा करूंगी। कहा जाता है कि सावन के महीने में पूजा करने से, भगवान शिव को प्रसन्न करने से सभी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। जो लव मैरिज करना चाहते हैं उनकी लव मैरिज भी हो जाएगी। इतना ज़्यादा, इतनी ज़्यादा शक्ति होती है सावन के महीने में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ, जिन लोगों को हमेशा लाइफ में पैसे से रिलेटेड प्रॉब्लम रहती है, पैसे जुड़ते नहीं है, खर्च हो जाते हैं या आते ही नहीं है, इनकम के सोर्सेज नहीं बनते, आपने क्या करना है, ये आपने हर मंडे करना है। ईस्ट डायरेक्शन, पूर्व दिशा की तरफ आपने मुंह करके बैठ जाना है। सात कौड़ियाँ लेनी है और एक छोटा सा शंख लेना है। शंख को आपने क्या करना है, मसूर की एक मुट्ठी दाल रख लो, उसके ऊपर उस शंख को आपने स्थापित करना है और फिर मूंगे की माला से पांच माला ओम गण गणपते नमः मंत्र जाप करना है। ठीक है, कम से कम पांच माला करना है। जब पूरा हो जाने के बाद, अच्छा, मंत्र जाप करते टाइम आपके मन में ये कामना होनी चाहिए कि मेरी पैसे से रिलेटेड सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। आपने यही प्रे करनी है मन ही मन। जब आपका मंत्र जाप पूरा हो जाएगा उसके बाद सारी सामग्री को ले जाके किसी भी आपने सुनसान जगह पे ले जाके उसको ज़मीन में दबा देना है। ठीक है, ये ये कम से कम आप अगर सेवन मंडेज कर लोगे तो आप देखोगे लाइफ में कभी भी आपको पैसे से रिलेटेड प्रॉब्लम नहीं होगी। और सावन के महीने में करोगे तो इसमें आपको बहुत जल्दी रिजल्ट्स मिलेंगे। अगर मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम आ रही है या मैरिज हो ही नहीं रही है, या जो लोग लव मैरिज करना चाहते हैं उनके लिए मैं आपको उपाय बताती हूँ। सावन के महीने में आपने क्या करना है, हर मंडे को आपने साफ मिट्टी से एक शिवलिंग बनाना है।
शिवलिंग पर आपने हल्दी और केसर मिक्स करके दूध चढ़ाना है, ठीक है। और दूध चढ़ाते टाइम आपने om namah shivaye mantra जाप करना है 108 बार। और आपने उस इंसान का नाम बोलना है मन ही मन जिससे आप शादी करना चाहते हो, या अगर आप मैरिड हो तो आप अगर अगर आपका झगड़ा है तो आपने ये प्रे करना है कि आपका झगड़ा हस्बैंड के साथ या वाइफ के साथ सब कुछ सॉल्व हो जाए। ऐसा करते हुए आपने अभिषेक करना है। उसके बाद आपने क्या करना है, जो लड़कियां लव मैरिज करना चाहती हैं या शादी करना चाहती हैं, जिनके शादी में विलंब हो रहा है, आपने माता पार्वती को किसी भी मंदिर में जाके माता पार्वती को श्रृंगार का सामान ज़रूर चढ़ाना है और लाल चुन्नी चढ़ानी है और माता पार्वती से ये प्रे करनी है कि जैसे आपने महादेव को पाया वैसे ही हमें भी अच्छा वर मिले। तो देखना इसी साल के अंदर अंदर तो छोड़ो, छः महीने के अंदर अंदर आपकी शादी हो जाएगी। बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है ये उपाय। अच्छा, अब मैं आपको बताती हूँ सौभाग्य की प्राप्ति के लिए अगर आपका कोई भी काम नहीं बनता, बनते बनते बिगड़ जाते हैं काम, किसी भी काम में हाथ डालो आपको सक्सेस नहीं मिलती, आपने क्या करना है, हर मंडे को आपने बेलपत्र चढ़ाने हैं भगवान शिव को, कम से कम 21 बेलपत्र लेने हैं और उस पर चंदन से om namah shivaye mantra लिखना है और फिर आपने उनको भगवान शिव पे चढ़ाना है, शिवलिंग पे अर्पित करना है। और अर्पित करते टाइम भी आपने om namah shivaye om namah shivaye mantra जाप करना है 108 बार। ऐसा करने से आपके घर में पॉजिटिव एनर्जी आएगी और हमेशा खुशियां रहेंगी, घर में कोई लड़ाई झगड़े नहीं, आपको सौभाग्य की प्राप्ति होगी, सभी कामों में सफलता मिलेगी। अब आपने क्या करना है, अगर घर में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है, लड़ाई झगड़े होते हैं, मारपीट होती है, कई घरों में होता है कि मारपीट भी की जाती है, तंग किया जाता है, बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़े होते हैं, तो आपने क्या करना है, सावन के महीने में आपने जब भगवान शिव जी की पूजा कर लोगे उसके बाद पूरे घर में गौमूत्र का छिड़काव करना है, ठीक है। और उसके बाद आपने क्या करना है, गूगल से धूप करें, रोज़ रोज़ आपने गूगल से धूप करनी है घर में। ऐसा करने से सारी नकारात्मक शक्ति दूर हो जाएगी, घर में पॉजिटिविटी आएगी और लड़ाई झगड़े वगैरह सब चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी। बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है ये सारे उपाय। जिनको हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम रहती है या दुर्घटना हो जाती है, कुछ ना कुछ चोट वोट लगती रहती है, जो इन चीज़ों से ज़्यादा परेशान रहते हैं लोग, चोट लगवाए रखते हैं या या हेल्थ इशू रहता है, तो आपने क्या करना है, सावन के महीने में आपने बैल को हरा चारा खिलाना है और गाय को गुड़ के साथ रोटी खिलानी है। अगर डेली करोगे तो बहुत ज़्यादा अच्छा है, नहीं तो मंडे टू मंडे करो तो भी आपको फल मिलेंगे। और छोड़ना नहीं है, कॉन्टीन्यूसली करते रहना है, कम से कम ग्यारह मंडे आपने ये करना है। आप देखोगे कि आपको जो भी दुर्घटनाएं होती हैं या आप बीमार हो जाते हो, चोट लगती रहती है, ये सारी चीज़ें सॉल्व हो जाएंगी, हेल्थ अच्छी रहेगी। जिन लोगों की हेल्थ ख़राब रहती है उनकी हेल्थ बहुत अच्छी रहेगी। इसके अलावा आपने अगर हेल्थ से रिलेटेड प्रॉब्लम है या जिन लोगों को जिन लोगों की मनोकामना पूरी नहीं हो रही, बहुत टाइम से कुछ आप चाहते हो वो चीज़ नहीं पूरी हो रही, तो आपने हर मंडे को जल में काले तिल मिक्स करके वो आपने शिवलिंग पे चढ़ाना है। जल में काले तिल मिक्स करके शिवलिंग पे चढ़ाओगे, सारी मनोकामनाएं पूरी होंगी, रोगों से मुक्ति मिलेगी। कोई भी दोष है, अगर आप शनि दोष से पीड़ित हो तो आपको शनि दोष से भी मुक्ति मिलेगी। और साथ ही डेली आपने shivchalisa का पाठ करना शुरू कर दो 40 दिन तक सावन के महीने में, देखना कितने अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। वैसे ही भोलेनाथ बहुत जल्दी प्रसन्न होते हैं, तभी उन्हें भोलेनाथ कहा जाता है। भोले होते हैं वो, बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं, सारी मनोकामनाएं पूरी कर देते हैं। तो आपकी भी मनोकामनाएं पूरी होंगी, ये सारी रेमेडीज़ फॉलो करिए। I hope आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना ध्यान रखिए, बाय बाय।